हेलो फ्रेंड्स, हम आज एक नई सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। EMRS जो TGT PGT syllabus है उसकी हम तैयारी अब शुरू करने जा रहे हैं। जैसा कि चैनल पे काफ़ी दिनों से आपके कमेंट्स थे, आप लोग चाह रहे थे कि हम EMRS की तैयारी शुरू करें। तो इंडियन ऑथर से हम शुरू करते हैं फ्रेंड्स। जो ऑथर आपने पढ़े हैं उनको हम, जो चैनल पे ऑलरेडी हैं उनको हम नहीं पढ़ाएंगे, आप चैनल से तैयार कर सकते हैं, बाकी हम यहाँ शुरू कर रहे हैं। तो इसी सीरीज में अनीता देसाई की बायोग्राफी, इंपॉर्टेंट वर्क्स और इम्पोर्टेंट वर्क्स की भी समरी, वो सारी चीज़ें जितनी भी एग्जाम ओरिएंटेड है वो आपको मिलने जा रही है। तो चलिए friends, without wasting any time let's start. सबसे पहले बात कर लेते हैं अनीता देसाई की। तो English लैंग्वेज की इंडियन नॉवलिस्ट रही हैं और ऑथर ऑफ चिल्ड्रंस बुक्स क्या रही हैं, एक नॉवलिस्ट के रूप में इनको जाना जाता है। और चिल्ड्रंस स्टोरी बुक्स के लिए इनको जाना जाता है, चिल्ड्रंस स्टोरी बुक और साथ साथ नॉवलिस्ट, ये इनकी पहचान रही है। जो ओरिजिनल नाम था इनका वो था फ्रेंड्स अनीता मजूमदार। अनीता मजूमदार, क्लियर। पैदा हुई 24 जून 1937 में मसूरी, इंडिया, 1937। पॉइंट वाइज हम लिखते चलते हैं और एक्सप्लेन करते चलते हैं, उसी से सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। फादर की बात करें तो फादर थे डी एन मजूमदार और अगर मदर की बात करें तो मदर थी फ्रेंड्स टोनी नाइम। कौन थी? Tony Naim. Clear. Husband रहे हैं, शादी हुई अश्विन देसाई से, अश्विन देसाई। और इसी के साथ में एक बेटी रही है इनकी किरण देसाई, जिसका नाम लिया जाता है आदर के साथ, वो भी एक इंडियन, अ, English नॉवलिस्ट वो रही हैं।
किरण देसाई 2006 में इनका एक बड़ा फेमस सा वर्क आया था इनहेरिटेंस ऑफ लॉस, उसके लिए उनको क्या मिला था, किरण देसाई को मिला था बुकर प्राइज़। क्लियर। तो किरण देसाई भी एक जानी मानी अपनी माँ की तरह ही एक जो नॉवलिस्ट हैं वो रही हैं। अब देखिए जो इनके फादर और मदर को आप देखें, फादर तो थे मजूमदार और मदर थी टोनी नाइम। तो यानी बात करें यहाँ जो जर्मन मदर थी और जो फादर थे वो थे Bengali. German mother and Bengali father. Clear. और जो देसाई है, देसाई ने जर्म, जो जर्मन, Hindi और ENGLISH, चूँकि मदर जर्मन की थी और फादर बंगाली थे, तो बंगाली का भी थोड़ा बहुत बिल्कुल असर रहा होगा, जर्मन रही। तो जर्मन, Hindi और ENGLISH इनको बोलते बोलते ये पैदा हुई, मतलब बड़ी हुई। She grew up with German, English and Hindi. इन भाषाओं के साथ ये, अ, मतलब इन भाषाओं को इन्होंने बचपन से ही बोला। बीए पास किया 1957 में, कहाँ से? दिल्ली यूनिवर्सिटी से, 20 साल की उम्र में, 1957 में। क्लियर फ्रेंड्स? तो क्या हमने लिखा देखें, एक बार रिकैप करते हैं। नॉवलिस्ट रही हैं, चिल्ड्रन स्टोरी बुक्स की राइटर रही हैं और जाना जाता है इनको, ओरिजिनल नाम रहा है इनका अनीता मजूमदार। 1937 24 ऑफ जून को पैदा हुई मसूरी में और फादर रहे हैं एक, फादर रहे हैं एक बंगाली डी एन मजूमदार, मदर रही हैं एक जर्मन टोनी नाइम और जो हस्बैंड थे अश्विन देसाई और डॉटर रही हैं किरण देसाई। बीए किया 1957 से, सेवन में दिल्ली यूनिवर्सिटी से। क्लियर? तो नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। बात करें तो जो इंडियन वीमेन रही हैं उनका सप्रेशन और अप्रेशन, क्लियर? यानी उनका जो एक सप्रेस किया जाता है उनको, उनका दमन किया जाता है और वो किस तरह से विरोध करती हैं, वो इनका जो सब्जेक्ट रहा है नॉवेल्स का, इनका वो सब्जेक्ट रहा है। शॉर्ट लिस्टेड रही बुकर प्राइज़ के लिए थ्री टाइम्स। क्लियर? और इसी के साथ साथ इनके जो नॉवेल्स हैं वो बताते हैं Desai essential tragic view of life, जो आवश्यक ट्रेजिक व्यू होता है लाइफ का, उसको इनके जो नॉवेल्स हैं उनमें इसकी झलक हम देख सकते हैं। क्लियर? तो suppression and oppression of Indian women is the subject of his novels. Clear? ये रहा है, अ, उनके जो ये सब्जेक्ट है उनके नॉवेल्स का। शॉर्ट लिस्टेड रही है थ्री टाइम्स, किसके लिए? बुकर प्राइज के लिए। Three times for Booker Prize. Clear friends? और उनके जो नॉवेल्स हैं वो बताते हैं essential tragic view of life. His novel, sorry, her novels reflects the essential tragic view of life. जीवन का एक इसेंशियल ट्रेजिक व्यू बताते हैं। और इन्होंने कुछ टाइम टीचिंग भी की, माउंट होलियोक कॉलेज था, बरूच कॉलेज था और स्मिथ कॉलेज था, इन्होंने वहाँ पढ़ाया भी है। Clear? Has taught Mount Holyoke College, Smith College and Smith के साथ साथ बरूच कॉलेज।
क्लियर फ्रेंड्स, इसके बाद बात कर लेते हैं कि ये जो फेलो रही हैं, जो रॉयल सोसाइटी ऑफ लिटरेचर रही है, American Academy of Arts and Letters रही है और गिल्टन जो कॉलेज रहा है कैम्ब्रिज का, वहाँ से ये फेलो रही हैं। Fellow of Royal Society of Literature. Clear, fellow of Royal Society of Literature, जानी मानी हस्ती अवार्ड से इसकी फेलो रहती हैं। इसी के साथ साथ American Academy of Arts and Letters और इसके साथ साथ फेलो रही हैं जो गिल्टन, अ, कॉलेज था ऑफ कैम्ब्रिज। क्लियर फ्रेंड्स, ब-, बात डॉटर की कर रहे थे, इनहेरिटेंस ऑफ लॉस के लिए जो डॉटर रही है इनकी, क्या, अ, किरण देसाई, किरण देसाई को इनहेरिटेंस ऑफ लॉस के लिए मिला। चलो बाद में लिखेंगे उसको, फिलहाल आप इसको नोट करते हैं। अ, क्या सप्रेशन ऑपरेशन जो इंडियन सोसाइटी का रहा है वीमेन का, वो इनके नॉवेल्स की थीम रही है। 3 टाइम शॉर्टलिस्टेड हुई बुकर के लिए। Essential tragic view of life जो है वो इनके नॉवेल्स बताते हैं। माउंट, अ, जो होलियोक कॉलेज था, भरूच कॉलेज था और आपका स्मिथ कॉलेज था, इसमें कुछ टाइम पढ़ाया भी है। और fellow of Royal Society of Literature, American, uh, Academy of Arts and Letters और गिल्टन कॉलेज ऑफ, अम, गिल्टन कॉलेज रहा कैम्ब्रिज में, वहाँ ये क्या रही हैं, फेलो रही हैं। क्लियर, चलिए नोट करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट लिख लेते हैं कि हर डॉटर किरण देसाई, क्या मिला इनको? Got Booker Prize in 2006 for the Inheritance of Loss. इस नॉवल के लिए इनको बुकर प्राइज मिला, बुकर प्राइज फॉर फिक्शन जो है वो मिला। तो अब ये जो ये खुद शॉर्ट लिस्टेड रही हैं बुकर प्राइज फॉर फिक्शन के लिए 3 टाइम्स। क्लियर, Shortlisted for Booker Prize for fiction कितने टाइम? थ्री टाइम्स। तो पहली बार रही है, अ, 1980 में, और बुकर प्राइज फॉर फिक्शन के लिए, अ, उसका वर्क का नाम था clear light of day, 1980 clear light of day. इसके बाद सेकंड टाइम इन कस्टडी, बड़ा फेमस इनका एक वर्क रहा है इन कस्टडी, जिस पर एक, अ, मजरूह सुल्तानपुरी की डायरेक्शन में एक मूवी भी आई थी, और मुझे लगता है शायद शशि कपूर थे, अ, अगर याद हो किसी ने देखी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा इन कस्टडी किसने देखी है। तो सेकंड टाइम शॉर्टलिस्टेड हुई 1984 में इन कस्टडी। और जो थर्ड टाइम मिला, थर्ड टाइम ये शॉर्टलिस्टेड रही है फास्टिंग फीस्टिंग के लिए 1999 में, फास्टिंग फीस्टिंग। क्लियर। बात कर लेते हैं अवार्ड्स की, तो बहुत सारे अवार्ड्स भी रहे चूँकि फेमस रही हैं। तो Winifred hot Holtby memorial prize मिला इनको फायर ऑन द माउंटेन के लिए 1978 में। अवार्ड्स, अवार्ड्स का नाम है, अ, विनीफ्रेड 1978 में Winifred Holtby, Winifred Holtby memorial prize. Clear, ये इन्होंने जीता। और ये किसके लिए मिला? फायर ऑन द माउंटेन के लिए। और इसके बाद साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला इनको 1978 में ही, और वो भी फायर ऑन द माउंटेन के लिए ही मिला। साहित्य अकेडमी अवार्ड किसके लिए? फायर ऑन द माउंटेन के लिए ही। Clear. Guardian children fiction award मिला इनको 1983 में। क्या? गार्डियन Children's fiction award कब मिला? 1983 में। एक फिक्शन प्राइज जो मिला था इनको, वो स्टोरी बुक रही है the village by the sea, Indian family story and Indian family story, ये सब टाइटल था उसका, the village by the sea के लिए। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए यहीं लिख देता हूँ the village by the sea के लिए। क्लियर, तो चलिए एक बार रिकैप कर लें। किरण देसाई बेटी रही, बुकर प्राइज उनको मिला 2006 में इनहेरिटेंस ऑफ लॉस के लिए। शॉर्ट लिस्टेड रही है खुद 3 टाइम्स फिक्शन बुकर प्राइज के लिए, और सबसे पहले शॉर्ट लिस्टेड रही 1980 में क्लियर लाइट ऑफ डे, 84 में इन कस्टडी, और 1999 में फास्टिंग फीस्टिंग के लिए। तो Winifred Holtby Holtby memorial prize जो मिला फायर ऑन माउंटेन के लिए 1978 में, और 78 में ही इनको साहित्य अकेडमी मिल गया था। गार्डियन चिल्ड्रंस जो फिक्शन प्राइज है, फिक्शन अवार्ड है, वो मिला the village by the sea 1983 में। तो नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ जाते हैं 2000 में इनको इटली का एक अवार्ड था, अल्बर्टो मोराविया अवार्ड। क्लियर, ये मिला, और किसके लिए? फॉर लिटरेचर, लिटरेचर के लिए 2000 में। क्लियर फ्रेंड्स, और 2000 के बाद 2003 में बेंसन मेडल मिला इनको। 2003 में Benson medal of Royal Society of Literature से। क्लियर, और इसी के साथ साथ बात करें 2007 में इनको साहित्य अकेडमी फेलोशिप भी मिली थी 2007 में। क्लियर, साहित्य अकेडमी फेलोशिप। और 2014 में, 2014 में पद्म भूषण इनको मिला 2014 में।
पद्म भूषण। क्लियर? तो ये तो थे फ्रेंड्स इनको अवार्ड जो मिले। और बात कर लेते हैं इनके इंपॉर्टेंट जो वर्क्स रहे हैं उनकी। तो नॉवेल्स की बात करें सबसे पहले फिक्शन की, तो नॉवेल्स में सबसे पहले जो नाम लिया जाता है क्राई द पीकॉक 1963 में आया। इंपॉर्टेंट हम यहाँ वर्क लिखते चलते हैं, क्राई द पीकॉक 1963। 1965 में आया था voices in the city, voices in the city 1965। और इसके बाद बाय बाय ब्लैकबर्ड 1971 में आया, 1971। द पीकॉक गार्डन आया 1974 में। कब आया? 1974 में। और इसी में आया था where shall we go this summer, where shall we go this summer, वो इसमें नहीं था फ्रेंड्स, सॉरी, 1975 में आया था, इसके नेक्स्ट ईयर आया था। क्लियर? तो ये रिकैप कर लें एक बार, क्या था अवार्ड मिला एल्बर्टो मोराइवा अवार्ड 2000 में, 3 में मिला बेंसन मेडल रॉयल सोसाइटी के लिए, और 7 में मिला साहित्य अकेडमी फेलोशिप, पद्म भूषण मिला नाइनटीन, सॉरी, 2014 में। और वर्क्स की बात करें तो 1963 में क्राई द पीकॉक आया, वॉइसेज इन द सिटी 65 में, पीकॉक गार्डन जो आया 1974 में, और बाय बाय ब्लैकबर्ड 1971 में, where shall we go this summer 1975 में। तो चलिए नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। आगे था फ्रेंड्स 1976 में, उसके अगले ही साल where shall we go in the summer, cat on a house boat 1976 में, 1976 में। इसके बाद एक फेमस वर्क और 1977 में आया फायर ऑन द माउंटेन। ये कब आया? 1977 में। गेम्स एट ट्विलाइट 1978 में।
कब आया? 1978 में। क्लियर लाइट ऑफ डे 1980 में आया था, 1980। The village by the sea 1982 में आया, the village by the sea 1982। और इन कस्टडी आया था 1984 में। क्लियर फ्रेंड्स? 84 के बाद आया था बॉमगार्टर्स बॉम्बे, बॉमगार्टनर्स बॉम्बे, ये करेक्टर का नाम है बॉमगार्टनर्स, उसी के नाम पे है बॉमगार्टनर्स बॉम्बे, 1988 में आया। क्लियर फ्रेंड्स? और इसके बाद आया था journey to Ithaca, journey to Ithaca ये आया था फ्रेंड्स 1995 में, 1995 में आया। और फास्टिंग फीस्टिंग आया था 1999 में, 1999 में। इसके बाद diamond dust and other stories के नाम से एक वर्क आया, 2000 में पब्लिश हुआ था, diamond dust and other stories. Clear friends? Diamond dust and other story 2000 में। और 2004 में आया था zig zag way, zig zag way 2004 में आया था। तो ये वर्क्स थे इनके, cat on house boat 76, fire on mountain 1977, games at twilight 78, दो साल बाद क्लियर लाइट आ गया था। उसके बाद लाइट कहाँ देखी थी, विलेज बाई सी आई थी 1982 में। इसके बाद इस इन कस्टडी था 84 में, बॉम्बे था 88 में, जर्नी टू इथाका 95 में हुई, फास्टिंग फीस्टिंग आ गया 99 में, और डायमंड डस्ट थी 2000 में, जिगजैग वे आया 2004 में। क्लियर? तो इनको नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं।
इनकी जो चिल्ड्रंस बुक रही हैं उसमें दो नाम लिए जाते हैं मुख्य चिल्ड्रंस बुक्स। सबसे पहले तो आती है उसमें the village by the sea 1982 में, और इसके बाद एक और वर्क था द आर्टिस्ट ऑफ डिसअपियरेंस 2011 में आया। The artist of the artist of disappearance, clear, 2011 में। तो ये रहे फ्रेंड्स इनके इंपॉर्टेंट वर्क्स, और इसमें भी लगभग 8-10 नॉवेल्स हमने लिए हैं जिनकी हम आगे जो ब्रीफ समरी है वो आपको बताएंगे। तो आई होप जो बायोग्राफी और वर्क्स जो हमने टू द पॉइंट आज डिस्कस किए आपको क्लियर हो गए होंगे। नहीं हुए, हुए कि नहीं हुए कमेंट करके ज़रूर बताइए। और हाँ, अभी तक Million Minds English app आपने डाउनलोड नहीं किया है तो प्ले स्टोर से उसको डाउनलोड कीजिए। वहाँ, अ, बहुत सारी TGT PGT सीरीज चल रही हैं, प्रीवियस पेपर्स हैं, बहुत सारा मैटर आपके लिए वहाँ अवेलेबल है। और इसी के साथ बहुत जल्दी ही आपको, अ, EMRS के TGT PGT के लिए एक जो टॉपिक वाइज MCQ सीरीज़ है उस पर काम चल रहा है, वो जल्दी ही आपको वहाँ दिखने लगेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Now thanks for watching this video.